अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मैं आपको बता दूँ कि मैं बनाती हूँ वीडियोस होम डेकॉर पे, लाइफ स्टाइल पे, शॉपिंग हॉल पे और भी बहुत कुछ और आज का ये वीडियो होने वाला है about 4 easy ways to decorate your coffee table और scent table. तो लेट्स स्टाइट ये जो मेरी coffee table है, ये wood की square shaped coffee table है और इसका dimension है 90 by 90 cm तो आज मैं आपको बताऊंगी 4 ऐसे easy तरीके जिनसे आप ऐसी coffee table या अपनी center table को decorate कर सकते हों तो style no.1, let's start Decor Style 1 के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले ले रही हूँ एक table runner, जो की light color का है और इसमें golden color से prints बने हुए हैं, लेकिन मैं इसको table पे diagonally बिच्छाऊंगी. अब मैं इस table runner के दोनों corner पे यह round table mat रखूंगी, जो की मैंने एक local vendor से लिये थे, अब इन mat के ऊपर मैं रख रही हूँ यह planter, यह भी मैंने एक roadside vendor से लिये थे, लेकिन यह बहुत ही beautiful planters हैं. अब इन planters में मैं plant की जगा रख रही हूँ यह scented candles, और मुझे personally candles बहुत पसंद हैं. अब यहाँ table के center में मैं रख रही हूँ यह glass का vase, जो की मैंने home center से लिया था. अब इस वास के अंदर मैं लगा रही हूँ battery operated fairy light. मुझे लगता है कि fairy light किसी भी home decor को और ज़्यादा enhance कर देती है. अब भारी है इन candles को light up करने की. और बस अब एक final touch. हमारी fairy light को चालू करते ही, हमारा table decor हो गया पूरा. और यह है हमारा coffee table या center table decor style 1. Scented candles, fairy light, dim light, room के environment को एक अलग ही माहौल दे देती है. यहोब आपको style number 1 पसंद आया हो. तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं style number 2 की ओर. अब style number 2 के लिए मैं यूज करी हूँ यह green color का table runner जो की काफी festive vibe देता है. और इस table runner को मैं horizontally इस coffee table पे बिचाऊंगी. अब इस table के center में मैं रख रही हूँ brass का यह बहुत ही elegant और बहुत simple सा planter जिसके अंदर मैंने money plant लगा रखा है. और इस pot के दोनु साइड मैं रखूँगी metal की यह bowls और इन bowls के अंदर मैं भर रही हूँ यह scented dried petals. यह completely optional है अगर आपके पास यह dried petals नहीं हैं तो आप इस bowl में पानी भरके इसमें fresh flower petals भी डाल सकते हो. अब इस bowl के center में मैं रख रही हूँ छोटा सा दीपक जिसके अंदर मैंने small candle रखी हुई है. और बस इन candles को जलाने के साथ ही हमारे table decor का style number 2 भी होता है पूरा. और यह है हमारा table decor style number 2. I hope आपको हमारा यह coffee table decor style number 2 पसंद आया हो. तो चलिए आगे बढ़ते हैं style number 3 की ओर. इसके लिए मैं यहाँ पे बिछा रही हूँ एक बहुत यह simple सा table runner. अगर आपके पास table runner नहीं है तो आप कोई भी ऐसा कपड़ा यूज कर सकते हैं जो table runner की तरह दिखता हो. और इसके सेंटर में मैं रख रही हूँ जूट का यह round table mat. जिस पे मैं रख रही हूँ कुछ books. अब इस book के ऊपर मैं रख रही हूँ यह buddha statue और यह planter. अगर आपके पास बुद्धा statue नहीं है तो आप कोई और भी शोपीज यूज कर सकते हैं. और यह रहा हमारा coffee table decor style no.3. I hope आपको यह table decor style no.3 पसंद आया हो. तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे सबसे आखरी style no.4 की ओर. अब यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ एक DIY. अगर आपके पास table runner नहीं है तो no worries. हम यहाँ पे यूज करेंगे यह cushion covers. यहाँ पे मैं यूज कर रही हूँ 16 by 16 inch का एक बड़ा cushion cover और 12 by 12 inches के तीन छोटे cushion covers. तो सबसे पहले मैं इस बड़े cushion cover को table के center में रखूँगी. और उसके आज़ पास में रखूँगी यह दो छोटे size के cushion covers. एक बार फिर इन तीनों cushion covers के बीच में मैं रखूँगी यह small size cushion cover. और यह ready हो गया हमारा DIY table runner. And this is how it looks. अब इस cushion cover के center में मैं रख रही हूँ यह wooden tray. और इस tray के corner में मैंने रखा है यह buddha statue जिसमें मैं लगाऊँगी यह fairy light. Obviously fairy light के बिना तो कोई भी home decor incomplete है. अब fairy light लगाने के बाद मैं इसमें लगा रही हूँ यह artificial plant और जिसके आसपास मैं fairy light adjust कर रही हूँ. अब इस buddha statue के आगे मैं रख रही हूँ यह छोटा सा plant और इसके बगल में मैं रख रही हूँ यह candle holders. और बस सबसे आखरी में मैं यहाँ पर जलाओंगी यह candles और बुद्धा में लगाई हूई fairy light. और इसी के साथ complete होगा हमारा coffee table decor style no. 4. और इसी के साथ finish होता है हमारा आज का यह वीडियो. I hope आपको यह coffee table decor 4 style coffee पसंद आए हो. और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस चैनल को अपना love और support दिखाए इस चैनल को subscribe करके. अब मैं आपसे मिलूँगी next वीडियो में. Till then, stay happy, stay healthy, bye!